ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम। दोस्तों कैसे हैं आप सब? आज एक और दिन और आज फिर से बॉलीवुड से हम वही प्रश्न पूछेंगे जो लगभग हर रोज ही उनसे पूछना पड़ता है कि भाई क्यों, आखिर क्यों? लगभग हर हफ्ते ही कोई एक या दो ऐसी फिल्में रिलीज होती है, फिर एक या दो फिल्मों के Teaser या Trailer रिलीज होते हैं जो किसी न किसी मूल फिल्म का रीमेक होते हैं, हिंदी रीमेक, जिसे कथित रूप से हिंदी रीमेक कहा जा कहते हैं बॉलीवुड वाले। हालांकि उनमें हिंदी कहाँ होती, वो तो ऐसा पूरा ऐसे भूसे के ढेर में राई का दाना ढूंढने जैसा कठिन कार्य है कि बॉलीवुड की फिल्मों में हिंदी खोजनी पड़े। ज़्यादातर तो आजकल आधे से ज़्यादा तो अंग्रेज़ी ही उपयोग करते हैं और थोड़ी बहुत उर्दू होती है और कहीं पर ऐसा नाम मात्र कुछ ऐसे हिंदी शब्द हमें सुनाई देते हैं। तो ये जो कथित रूप से बॉलीवुड वाले जो हिंदी रीमेक कहते हैं वो हर हफ्ते ही कोई ना कोई Teaser, Trailer या कोई ना कोई फिल्म एक दो रिलीज हो ही जाती है, जहां पर बार बार हमें बॉलीवुड से यही प्रश्न पूछना पड़ता है कि भाई क्यों, आखिर क्यों? आज से ठीक चार वर्ष पहले जून 2018 में मैंने जो ओरिजिनल Vikram Vedha है उसका Review किया था। फिल्म ऐसे 2017 में रिलीज़ हुई थी, पर लगभग एक वर्ष तक उस ओरिजिनल फिल्म सबटाइटल्स के साथ में या हिंदी डब्ड वर्जन कुछ भी रिलीज़ ही नहीं हुआ था लगभग एक वर्ष तक। और फिर एक वर्ष के बाद में उसका डब्ड वर्जन डायरेक्टली यूट्यूब पर उन्होंने रिलीज़ कर दिया था। हालांकि अभी यूट्यूब से उन्होंने हटा दिया है, अभी एम एक्स प्लेयर पर और डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर आप इसका हिंदी डब्ड वर्जन, मूल फिल्म का हिंदी डब्ड वर्जन देख सकते हैं। एम एक्स प्लेयर पर फ्री में देख सकते हैं। तो दो हज़ार अठारह में मैंने उसे देखा था और मुझे पर्सनली फिल्म पसंद आई थी। आर माधवन, विजय सेतुपति, उनके परफॉर्मेंसेस फिल्म में बहुत बढ़िया थे। ओवरऑल फिल्म का जो सस्पेंस था वो मुझे पसंद आया था। बाकी फिल्म जो कहने का प्रयास करती है उस पर एक अलग चर्चा हो सकती है, पर ओवरऑल जो एक एक्सपीरियंस था फिल्म में, जो एक सस्पेंस उन्होंने बनाकर रखने का प्रयास किया था वो मुझे पसंद आया था और स्टोरी टेलिंग इंटरेस्टिंग थी। उस समय उस Review के नीचे, अभी भी आप हमारे उस Review के नीचे जाइए और कमेंट्स पढ़िए, कई सारे लोगों ने नीचे कमेंट्स किए थे कि भाई बॉलीवुड अब इसका भी रीमेक करेगा, बॉलीवुड अब इसका भी रीमेक करेगा। <laughs> सबने पहले ही आ, मतलब सबको पहले से ही पता था कि भाई बॉलीवुड ये कर सकता है, क्योंकि दूसरा कुछ तो हमें दिखता भी नहीं वैसे भी बॉलीवुड में, इसलिए आजकल बॉलीवुड को रीमेक वुड या कॉपी वुड भी कहा जा रहा है। और ऊपर से देखिए, ऊपर से आजकल एक नया उन्होंने कुछ वर्ड यूज़ करना शुरू कर दिया, भाई रीमेक नहीं है, एडप्टेशन है। <laughs> रीमेक नहीं है, एडप्टेशन है। मतलब ये देश की जनता को क्या बेवकूफ़ समझते हैं या इन्हें लगता है कि देश की जनता को कुछ समझ में ही नहीं आता? ये मेरी तो समझ से परे है भाई। मतलब रीमेक नहीं है, एडप्टेशन है, इंस्पायर्ड है, भाई किसे आप किसे आप क्या बोलूँ, अभी बेवकूफ़ बना रहे हो ये बोलना भी सही नहीं लगता, पर अब क्या बोले।
चलो आपने सीन टू होते तो लगभग ये जो एडाप्टेशन एडाप्टेशन बना बोलते हैं ना, होते तो सीन टू सीन रीमेक ही है, कहीं पर कुछ थोड़ा बहुत इधर उधर कर देते हैं, और जो इधर उधर करते हैं उसमें भी उनकी जो तिकड़म वाला दिमाग होता है ना, वो इतना, उसमें भी कुछ ना कुछ प्रॉब्लमेटिक बातें डाल देते हैं। जैसे कि हमने अभी जो दोबारा अनुराग कश्यप की देखी, उसमें क्या तिकड़म वाला दिमाग लगा है वो आप हमारा Review देखिए दोबारा का। उसके अलावा लाल सिंह चड्ढा को देख लीजिए ना, एक अमरीकी सेना के लेफ्टिनेंट, उनकी जगह पाकिस्तानी आतंकी उन्होंने उसमें, ये ये उनकी क्रिएटिविटी होती है, इतने <laughs> वर्षों तक ये समय लेते हैं उसमें। चलो यहाँ पर तो जो ओरिजिनल फिल्म के राइटर डायरेक्टर है पुष्कर और गायत्री, पति पत्नी है दोनों, तो वे ही इस फिल्म को भी डायरेक्ट कर रहे हैं। ओरिजिनल फिल्म सबने देख ली है और आप लोगों को अब ऑफिशियली तो ऐसा कुछ नहीं कहा गया कि भाई एंडिंग चेंज की है, सोशल मीडिया पर मैंने जो बातें पढ़ी है वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो अब ओरिजिनल फिल्म तो सबने देख ली है और अब थिएटर तक लोगों को लाने के लिए जो कि पूरा का पूरा एक कॉपी वर्जन है, रीमेक है, सीन टू सीन रीमेक हम इसे कह सकते हैं। थोड़ा बहुत कुछ उन्होंने अपने तरीके से जो प्रोडक्शन वैल्यू है वो बढ़ा दी है, जो सेट लोकेशन वगैरह है वो चेंज ऑब्वियसली चेंज होंगे ही ना। आ, <laughs> तो अब ऑडियंस को थिएटर तक लाने के लिए एंडिंग चेंज कर दिया है ये कहा जा रहा है। तो आप लोगों से जो कुछ चाहते हैं कि भाई लोग हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार रुपये खर्च करें वीकेंड पर आकर, तो क्या वो एक बस सीन टू सीन रीमेक देखने के लिए खर्च करेंगे? और ये जानने के लिए कि भाई इन्होंने एंडिंग कुछ चेंज कर दिया है, इसके लिए लोग दो तीन हज़ार रुपये खर्च करेंगे अपने परिवार के साथ आकर। चलिए, बार बार वो सब बोल के भी कोई फ़ायदा नहीं है। ओवरऑल जो Teaser देखकर समझ में आ रहा है, यहाँ पर ऊपर थंबनेल पर तो Saif Ali Khan और Hrithik Roshan दोनों का ही फ़ोटो उन्होंने पोस्टर लगाया है, पर ये जो Teaser था वो पूरी तरीके से Hrithik Roshan पर ही उसमें इसमें फोकस किया गया है। और इसमें भी एक जो बात मुझे विशेषतः अगर हम ध्यान से देखें तो हमारा जो ध्यान जाता है वो है रावण के ऊपर, रावण को जलाया गया हम देख सकते हैं। और एक सीन में Hrithik Roshan ऐसे कुछ एक्शन करते हुए दिख रहे हैं, और जो ओरिजिनल फिल्म में भी विजय सेतुपति का वैसा ही एक सीन है, पर बैकग्राउंड में यहाँ पर रावण को जलते हुए दिखाया है। तो अब ये जो कुछ भी मेटाफोर या सिंबॉलिक वे में वो, वो जो कुछ भी यहाँ पर आ, दिखाने का प्रयास कर रहे हैं, या वेधा का जो Hrithik Roshan का कैरेक्टर है उसे रावण के सामने दिखाकर क्या आवश्यकता थी? मतलब फिल्म की थीम हम जानते हैं, फिल्म यही कहने का प्रयास करती है कि भाई ब्लैक एंड वाइट कुछ नहीं होता है, ग्रे शेड्स के बारे में बात करती है, हर एक चीज़ के अलग अलग पहलू होते हैं, और जो पुलिस ऑफिसर, जो ईमानदार कर्तव्यनिष्ठ पुलिस ऑफिसर है विक्रम का, उसका अच्छाई बुराई इसकी तरफ देखने का दृष्टिकोण, उसका पर्सपेक्टिव कैसे चेंज होता है, बदलता है, कुल मिलाकर यही फिल्म की थीम है। तो वेदा का जो कैरेक्टर है उसका भी अपना एक पर्सपेक्टिव है, उसकी भी अलग एक साइड है, उसके भी लेयर्स, उसके प्रति एक सिंपैथी पैदा करने का प्रयास वगैरह, एक ऐसा कुल मिलाकर फिल्म की थीम है। तो अब ऐसे कैरेक्टर को आप रावण के सामने दिखा रहे हैं, तो जो कि ओरिजिनल फिल्म में भी जितना मैंने देखा, मुझे जितना याद है, मुझे याद नहीं कि ऐसा कुछ था। तो ये क्या, और चलिए ओरिजिनल फिल्म में भी अगर वो होता ना ऐसा कुछ सीन, भाई रावण को बैकग्राउंड में दिखाते, तमिल फिल्म है, तो भी मुझे कुछ ज़्यादा आश्चर्य नहीं होता, क्योंकि कुछ तमिल फिल्मों में हमने देखा हुआ है कि रावण को एक प्रकार से जस्टिफाई करने का या उसका महिमा मंडन करने का प्रयास किया गया, हम हम हमें देखने को मिलता है कुछ तमिल फिल्मों में, पर वहाँ पर तो मतलब ऐसा कुछ मुझे याद नहीं आ रहा। तो यहाँ हिंदी रीमेक में आप ये पता नहीं, मेरी तो समझ से परे है। कुल मिलाकर दिख तो रहा है यही कि सीन टू सीन रीमेक है। कथित रूप से ऐसा कुछ सुनने में आ रहा है कि एंडिंग <laughs> कुछ चेंज कर दी है, और बाकी बदलाव तो क्या प्रोडक्शन वैल्यू वगैरह ज़्यादा बढ़ी हुई अच्छी खासी दिख रही है। पर एक बात जो सबसे ज़्यादा परेशान इस Teaser में जिसने जिस बात ने मुझे किया वो है Hrithik Roshan की फेक एक्सेंट। वो इरिटेट करती है बिल्कुल सुपर थर्टी की तरह। यहाँ पर भी उनकी वो फेक फेक एक्सेंट हमें सुनाई दे रही है, जिसकी क्या आवश्यकता थी पता नहीं। अब यहाँ पर लखनऊ में उन्होंने इस कहानी को स्थित किया है। अब ठीक है आपकी एक्सेंट नहीं है सही से, या वो बड़ा ही सूट नहीं कर रही है, सही तरीके से बोल नहीं पा रहे हैं, तो वो नहीं रखना चाहिए ना, कुछ अलग सेटअप रखते आप। इससे पहले भी हमने देखा जर्सी जैसी फिल्म, हालांकि वो एक मसाला एक्शन फिल्म नहीं थी जर्सी, इसलिए एक रीमेक अच्छा था। जर्सी भी अगर हम देखें, जो रीमेक था वो अच्छा था। एक, एक film making point of view से हम अगर देखें तांत्रिक दृष्टि से, तो एक बहुत बढ़िया तरीके से बनी हुई फिल्म थी रीमेक, पर फिर भी ऑडियंस थिएटर तक नहीं गई थी। अब यहाँ पर Vikram Vedha में एक प्लस पॉइंट एक ये कह सकते हैं कि एक Hrithik Roshan है, उसका नाम जिसको लेकर तो कंट्रोवर्सी ऑलरेडी चली रही है, पता नहीं कितने लोग अभी Hrithik Roshan को थिएटर में जाकर देखना चाहेंगे, पर फिर भी हो सकता है कि थोड़ी बहुत मसाला एक्शन ये इस नाम के कारण, इस टैग के कारण थोड़ा बहुत फिल्म कलेक्शन कर ले। पर मैं तो पर्सनली पूरी तरीके से डिसअपॉइंट ही हुआ हूँ इस Teaser को देखकर। ऊपर से देखिए Hrithik Roshan ने अभी कुछ समय पहले the empire जैसी वेब सीरीज़, लाखों लाखों हिंदुओं का नरसंहार करने वाला एक विधि, एक आक्रमणकारी आक्रांता, क्रूर आक्रांता, उसका महिमा मंडन करने वाली वेब सीरीज़, उसका आप प्रमोशन करते हैं। लोगों ने उस समय भी Hrithik Roshan की काफ़ी आलोचना की थी, उस पर मैंने ऑलरेडी video बनाया हुआ है। मैं तो तभी से ही, मेरे मन से ही Hrithik Roshan, मतलब मेरे मन में तो ज़रा सा भी बिल्कुल भी कोई नहीं है ऐसा कुछ भी देखने की एक्साइटमेंट, उत्सुकता वगैरह बिल्कुल भी नहीं है। और ऊपर से अभी लाल सिंह चड्ढा को सपोर्ट करना वगैरह वो तो एक अलग बात है, जो भी है। बाकी आपके इस पूरे विषय पर क्या विचार है, Vikram Vedha इस Teaser को लेकर आपके क्या विचार है, मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये video देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।